नमस्कार, आप सबका मेरे channel bindaas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी आलू मेथी की सब्ज़ी। हमने आलू मेथी की सब्ज़ी में थोड़े से मटर भी डाले हैं। मटर डालने से हमें मेथी की कड़वाहट का पता ही नहीं चलता और बहुत ही अच्छी और बहुत पौष्टिक सब्ज़ी बनती है। इसके लिए हमें चाहिए आधा किलो मेथी के पत्ते, एक कप मटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा जो मैंने बारीक काट लिया है, दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च और दो medium साइज़ के आलू। सबसे पहले हम कढ़ाई को गैस पर रखेंगे और उसमें तीन से चार टेबलस्पून सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल में ही मेथी की सब्ज़ी बनाई जाती है, इससे इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। तेल गर्म हो जाने के बाद उसमें से धुआं निकलने लगेगा। अब हमें गैस को हल्का कर देना है और इसके अंदर जो आलू हमने काट कर रखे थे वो डाल देने हैं और चार से पाँच मिनट तक लो medium फ्लेम पर हमें आलूओं को गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और आलू बिल्कुल अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम आलू को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसी कढ़ाई का इस्तेमाल हम अपनी सब्ज़ी छौंकने के लिए करेंगे। आलू मेथी की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है और इसके अंदर ज़्यादा मसालों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, क्योंकि मेथी का अपना बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है। हम इसमें एक चुटकी हींग डाल देंगे, हाफ टी स्पून हम इसके अंदर जीरा डाल देंगे। जीरा और हींग दोनों के फ्राई हो जाने के बाद हम इसके अंदर मेथी डालेंगे। हम सारी मेथी इसके अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। मैंने आधा किलो मेथी ली थी और उसे अच्छी तरह से धोकर काट लिया था। अगर मेथी की डंडियाँ बहुत नरम हो तो आप थोड़ी बहुत वो भी डाल सकते हैं। इसके अंदर कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और अदरक भी डाल देंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून नमक डाल देंगे, आधा टीस्पून हम इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इसके अलावा किसी और मसाले की ज़रूरत इसमें नहीं है। मेथी का अपना बहुत अच्छा फ्लेवर होता है और ये बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। तीन से चार मिनट तक मेथी को इसी तरह भूनने के बाद अब हम इसके अंदर मटर डाल देंगे। हमारी मेथी भून चुकी है, अब हम इसके अंदर मटर ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसके अंदर साथ ही आलू भी मिला देंगे। इस सब्जी को बनने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी क्योंकि आलू को हमने पहले ही फ्राई कर लिया था और मटर ताज़े होने के कारण बहुत जल्दी गल जाते हैं। हमें इसे बिल्कुल हल्के हाथ से धीरे-धीरे इधर से उधर चलाते हुए अच्छी तरह से पलट लेना है। इस सब्जी को ढकने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इतनी देर आप गैस पर दूसरी तरफ पराठे या रोटी जो भी आप सब्जी के साथ खाना चाहें वो तैयार कर सकते हैं। साथ ही ये सब्जी भी बनकर तैयार हो जाएगी। दो मिनट के लिए मैंने इसे ढक दिया था। देखिए आलू मेथी की सब्जी कितनी अच्छी बनी है। इस समय अगर आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा अमचूर या इमली का पानी डाल सकते हैं, जिससे इसका फ्लेवर बढ़ जाएगा। बहुत ही अच्छी सब्जी बनकर तैयार है। अगर आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको आगे की वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.